इस वीडियो में हम आपको सॉल्व कराएंगे SSC CGL 2021 का इंग्लिश का question paper. ये एग्ज़ाम जो है अप्रैल 2022 में कंडक्ट हुआ था, ठीक है। ये वाला जो एग्ज़ाम है 2021 का, ये अप्रैल 2022 में हुआ था और इसका question paper नंबर 5 हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। और इसके पहले हमने 4 आपको सॉल्व भी कराए हुए हैं, आपको प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ से आपको मिल जाएगा। जो सीजीएल की प्लेलिस्ट बनी हुई है उसमें आपको ये सभी मिल जाएंगे, ठीक है। और ये 12 अप्रैल 2022 शिफ्ट थर्ड का question paper आज हम लोग सॉल्व करेंगे। और यहाँ पर मैं आपको सबसे बेस्ट सोल्यूशन दूंगा। और ये जो question paper है आपके सभी एसएससी एग्जाम्स के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। जो आपके आने वाले सीपीओ सीजीएल के एग्जाम हैं, ठीक है, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बाकी जो आपके आगे सीएचएसएल, एमटीएस या फिर सिलेक्शन पोस्ट वगैरह के एग्जाम होते हैं, दिल्ली पुलिस के एग्जाम होते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग इसको पूरा जरूर लगाइए, अच्छे से लगाइए और सभी वोकैब जो यहाँ पर मिले या फिर जो भी रूल्स आपको मिले उसको अपनी कॉपी पर लिखें, उसको रिवाइज करें, ठीक है। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का आपको यहाँ पर बताना है, fill in the blanks question है, ठीक है। तो आप लोग निकालिए इसका, मैं थोड़ा सा पेन चेंज करता हूँ, आप लोग तब तक इसको, इसका आंसर निकालें यहाँ पर, ठीक है। तो कौन सा कलर सही है यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए ग्रीन ले लेता हूँ, ग्रीन से। तो यहाँ पर आपको इसका आंसर निकालना है। This app is a very one for online shopping. बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। This app is a very one for online shopping, इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। फर्स्ट ऑप्शन है कंपेटेंसी, नेक्स्ट है कन्वेनियंस, नेक्स्ट है कैपेबल और कन्वेनियंट। बताओ इसमें आंसर। तो यहाँ पर ये ऐप के बारे में बता रहा है कि ऑनलाइन शॉपिंग के लिए क्या है, बहुत ज़्यादा क्या है, बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। ऑनलाइन शॉपिंग के लिए जो ऐप है वो बहुत ज़्यादा आसान है। तो आसान के लिए हम लोग यहाँ पर कन्वेनियंट या फिर कन्वेनियंस वर्ड का यूज करते हैं, ठीक है। कन्वेनियंट या फिर कन्वेनियंस वर्ड का यूज करते हैं, यानी कि इन दोनों का मतलब होता है आसान, ठीक है। कोई चीज़ जब आसान होती है इन दोनों का मतलब यहाँ पर होता है, ठीक है। और आपके पास वर्ड है, दूसरे वर्ड जो है कंपेटेंसी और कैपेबल है, ये दोनों इसके आंसर नहीं होंगे, ठीक है। इन दोनों का मतलब होता है बहुत ही आसान होना। अब देखिए यहाँ पर हमको भरना क्या है, यहाँ पर देखिए हमारे पास वन है, वन हमारा क्या है, ये एक नाउन है, ठीक है। और यहाँ पर, अ, आर्टिकल ए है, वेरी है जो कि क्या है, एडवर्ब है, ठीक है। यहाँ पर नाउन है, तो आप सभी को पता है सीक्वेंस क्या होता है, नाउन होता है, ठीक है। नाउन के पहले हम लोग एडजेक्टिव लगाते हैं, ठीक है, और एडजेक्टिव के पहले एडवर्ब आता है और उसके पहले आर्टिकल होता है, ठीक है। ये आर्टिकल है, ये एडवर्ब है, ये एडजेक्टिव है, ये नाउन है, ठीक है। तो ये सीक्वेंस होता है यहाँ पर, तो पूरा इसी सीक्वेंस को आपको फॉलो करना है यहाँ पर। और जो ये है आपका कन्वेनियंस, ये क्या है, ये है नाउन, ठीक है। और जो कन्वेनियंट है ये आपका है एडजेक्टिव, ठीक है। जो कन्वेनियंट है ये आपका एडजेक्टिव है और कन्वेनियंस आपका यहाँ पर नाउन है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका जो है करेक्ट आंसर होगा। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखोगे, कन्वेनियंट, ठीक है। कन्वेनियंट आपका एडजेक्टिव है और कन्वेनियंस यहाँ पर नाउन है, ठीक है। तो दोनों को आप लोग ध्यान रखना। और यहाँ पर हमको एडजेक्टिव भरने की ज़रूरत है, ठीक है, बीच में एडजेक्टिव आएगा यहाँ पर, तो कन्वेनियंट जो है इसका बेस्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और यहाँ पर जो है कंपेटेंसी का मतलब क्या होता है, कंपेटेंसी का मतलब होता है कुछ करने की क्षमता, ठीक है। नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन, यहाँ पर इसको देखेंगे। Identify the segment that contains a grammatical error, मतलब इस क्वेश्चन में आपको एरर फाइंड करना है, इसमें कौन सी एरर है, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। As it has been raining heavily since two hours the children are at home. बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन में एरर है यहाँ पर, ठीक है। नो एरर तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ऑप्शन में भी नहीं है, तो कुछ ना कुछ तो एरर है इसमें, तो आपको फाइंड करना है कौन सी एरर है। बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन है, बच्चों वाला है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। एरर क्या है आप सभी को पता है, यहाँ पर एरर है टू आवर्स के साथ में हम लोग सिंस नहीं फॉर लगाएंगे, ठीक है, सिंस नहीं फॉर लगाएंगे, टू आवर्स यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर पीरियड ऑफ टाइम इसमें जो है दिया गया है, ठीक। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप लोग इसको सॉल्व करें। अर्ग, ठीक है, अर्ग वर्ड है और अब इसका जो है आपको यहाँ पर सिनोनिम फाइंड करना है। अर्ग वर्ड का आपको सिनोनिम फाइंड करना है, जल्दी से फाइंड करें। कलर जो है यहाँ पर थोड़ा सा सही नहीं है, तो अर्ग वर्ड का आपको सिनोनिम यहाँ पर फाइंड करना है, ठीक है, जल्दी से निकाल लीजिए उसको। तो इसमें सिनोनिम क्या होगा, अर्ग। अर्ग का मतलब क्या होता है, अर्ग का मतलब होता है किसी को, ठीक है, इसके पास चार ऑप्शन है, अपील है, प्रोटेस्ट है, रिफ्यूज़ है और रिप्लाई है, ठीक है। तो अर्ग का मतलब क्या होता है, किसी को कुछ करने के लिए समझाना, ठीक है, किसी को कोई चीज़ करने के लिए समझाना, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट सिनोनिम बनेगा यहाँ पर वो होगा अपील, ठीक है, अपील होगा यहाँ पर, इसका करेक्ट सिनोनिम होगा अपील, ठीक है, किसी से कोई चीज़ करने के लिए अपील करना, ठीक है। और बाकी सभी आसान वर्ड हैं इसमें। रिप्लाई नहीं होगा, रिप्लाई का मतलब होता है मतलब किसी को उत्तर देना, ठीक है, ये नहीं होगा यहाँ पर। यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा रिपील। बाकी सभी रिफ्यूज़ मतलब होता है मना करना, इनकार करना। क्वेश्चन नंबर फोर है लाइलो, ठीक है, ये एक Idioms है और इस Idioms का आपको यहाँ पर मीनिंग बताना है, ठीक है। लाइलो, लाइलो का मीनिंग क्या होता है, तो sit on a low chair, lie down and relax after a tiring day, try not to be noticed और fly a plane at a low altitude. बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए। तो लाई लो, ठीक है, लाई लो का मतलब क्या होता है, लाई लो का मतलब हो जाएगा Try not to be noticed, ठीक है, try not to be noticed, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि मतलब चुपचाप बैठे रहना, ठीक है। लाई लो का मतलब होता है चुपचाप बैठे रहना ताकि आप लोगों की नज़र में ना आए, ठीक है, चुपचाप बैठे रहना ताकि लोगों की नज़र आप पर ना पड़े, इसको बोलेंगे लाई लो, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना, आगे एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट ईडियम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर फाइव, इसको आप लोग सॉल्व करें फटाफट, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें आपको एरर फाइंड करना है कि कौन सी एरर है। How many eggs were put into the basket, बताओ इसमें एरर क्या होगा। तो इसमें जो है यहाँ पर इस क्वेश्चन में देखो, इग आपको लग रहा होगा कि इग, बताओ इग जो है काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है, ठीक है। इग जो होता है ये काउंटेबल होता है या फिर अनकाउंटेबल होता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है जो इग होता है ये काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों होता है, ठीक है। इग जो होता है काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों होता है, ठीक है। काउंटेबल कब होता है, जब हम लोग इसको गिनते हैं, ठीक है, जब अंडे होते हैं तो काउंटेबल होता है, और जब इसको हम लोग फूड के रूप में यूज करेंगे तो ये अनकाउंटेबल के रूप में बिहेवियर करेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखें यहाँ पर। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा, देखिए ये इसको हम जो है प्लूरल तो बना ही सकते हैं, जब काउंटेबल है तो उसका प्लूरल भी बनेगा, ठीक है। तो एक्स हो जाएगा और एक्स के साथ में यहाँ पर प्लूरल भी बिल्कुल सही है, तो मतलब इस क्वेश्चन में कोई भी एरर नहीं है, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि एक जो होता है ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों होता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड का आपको एंटोनिम यहाँ पर फाइंड करना है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एंटोनिम बताना है, ठीक है। लिंगर वर्ड है आपके सामने, फटाफट इसका आप लोग आंसर निकालिए क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले आपको लिंगर की मीनिंग पता होना चाहिए, ठीक है। इसका एंटोनिम होगा एंटरटेन, लीव, एनॉय और चूज। क्या होना चाहिए? लिंगर का मतलब होता है किसी स्थान पर देर तक ठहरना, ठीक है, ठहरना, टिके रहना, ठीक है, ठहरना या फिर टिके रहना। क्या हो जाएगा? इंटरटेन, एनॉय, चूज और लीव। लीव हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। लीव का मतलब होता है चले जाना, ठीक है। तो ये आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। चलेंगे भाई साहब नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको देखेंगे हम लोग यहाँ पर। और इसमें आपको क्या करना है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, select the option that can be use used as one word substitute for the given group of word, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन इसमें जो है फाइंड करना है, तो फटाफट इसका निकालिए। In exactly the same word as the original, बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। In exactly the same word as the original, बहुत बार ऐसा सिम पूछा जा चुका है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा, इसको बोलेंगे वर्बेटिम, ठीक है। क्या बोलेंगे? वर्बेटिम। वर्बेटिम का मतलब होता है शब्दशः, ठीक है, ठीक वैसा ही जैसा लिखा या कहा गया है, ठीक है। तो वर्बेटिम इसका जो है करेक्ट आंसर होगा, शब्दशः, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखोगे। बाकी डुप्लीकेट, इमिटेशन, कॉपी, ये सब एक तरीके से मान लो क्या है, सिनोनिम ही है सब, ठीक है। डुप्लीकेट मतलब नकल, मतलब डुप्लीकेट मतलब डुप्लीकेट जो दूसरा है उसके स्थान बनाया गया है, ठीक है। इमिटेशन नकल होता है, कॉपी भी, ठीक है, नकल होती है एक तरीके से। क्वेश्चन नंबर एट है, इसको बताएंगे। यहाँ पर क्या है, select the option that will improve the underline part, ठीक है। तो इसमें आपको इम्प्रूव करना है, कहाँ पर, इस वाले पार्ट में, ठीक है। मैं यहाँ पर बना देता हूँ, इस वाले पार्ट में आपको इसमें इम्प्रूवमेंट करना है, इतने पार्ट में, ठीक है। He is not so friendly like she is, बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। तो आप सभी को पता है हम लोग सो डॉट डॉट एज का यूज करेंगे, ठीक है। सो डॉट डॉट एज का यूज यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। तो so friendly as she is यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थ्री। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यहाँ पर सो के साथ हम लोग दैट का भी यूज करते हैं, ठीक है। सो के साथ दैट का यूज करते हैं, तो यहाँ पर दैट वाला सही नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर सो फ्रेंडली एज वाला ही करेक्ट होगा। He is not so friendly, वह इतनी ज़्यादा फ्रेंडली नहीं है जितना कि शी इज़ वो है, ठीक है। मतलब ये कोई लड़का है वो उतना ज़्यादा फ्रेंडली नहीं है जितना कि वो लड़की है, ठीक है। तो यहाँ पर सो फ्रेंडली एज होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पर, क्वेश्चन नंबर नाइन है, ये है आपका Parajumble क्वेश्चन। आप लोग इसको फटाफट सॉल्व करें, वीडियो को पॉज करके आप इसको पढ़ भी सकते हो पूरा, उसके बाद इसका आंसर निकालो, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें चलेंगे ऑप्शन पर, ठीक है। सबसे पहले ऑप्शन पर चलेंगे और अब की बार जो सीजीएल हुआ था उसमें किसी किसी शिफ्ट में ये जो है Parajumble क्वेश्चन पूछे गए थे, ज़्यादा नहीं आए हुए थे, ठीक है। पहले क्या होता था, दो दो पूछ लिए जाते थे, अब की बार एक ही पूछा गया था, किसी किसी शिफ्ट में एक पूछा गया था, कुछ में नहीं पूछा गया था, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें आए हुए थे, ठीक है। तो इसमें एक ही पूछा गया था और वो ये वाला है, ठीक है। तो बताओ इसमें कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे। हमारे पास तीन ऑप्शन तो हैं जो बी से स्टार्ट हो रहे हैं और एक ऑप्शन ए से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो ए वाले को हम हटा ही देंगे क्योंकि अब ये सेंटेंस जो है तीन में बी आया हुआ है तो बी से ही शुरू होगा, ठीक है। और जब आपको ना पता चल रहा हो कि जो फर्स्ट ऑप्शन है या फर्स्ट सेंटेंस है कौन सा होगा, तो एक चीज़ हमेशा दिमाग में रखना कि जो फर्स्ट सेंटेंस होता है वो इंडिपेंडेंट होता है, ठीक, ठीक है, वो डिपेंडेंट नहीं होता है, किसी भी चीज़ पर डिपेंडेंट नहीं होता है अपना मीनिंग देने के लिए, ठीक है, बिल्कुल स्वतंत्र होता है, उसकी मीनिंग बिल्कुल क्लियर होती है। जब आप उस सेंटेंस को पढ़ें तो आपको ऐसा नहीं, बिल्कुल भी फील नहीं आना चाहिए कि वो किसी मतलब इसके आगे पीछे हमें थोड़ा सा जानने की ज़रूरत है, ठीक है। तो वो बिल्कुल फ्री सेंटेंस होता है, कोई फैक्ट हो सकता है आपका, ठीक है, तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो बिल्कुल फ्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए फिलहाल बी से स्टार्ट होगा। Christmas and new year are the time of the year to celebrate, ठीक है।
तो यहाँ पर बिल्कुल साफ साफ कह रहा है क्रिसमस और न्यू ईयर, ठीक है, are the time of the year to celebrate, ठीक है, ये ऐसा टाइम होता है सेलिब्रेट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल क्लियर है। अब हमको इसके बारे में और आगे या पीछे जाने की ज़रूरत नहीं कि क्रिसमस ये सब क्या होता है, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर क्लियर है कि क्रिसमस और जो नया साल है वो सेलिब्रेट करने के लिए होता है, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग देखेंगे कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। तो बी हो गया हमारा, और बी के पास दो ऑप्शन में ए है और एक ऑप्शन में है सी, ठीक है। तो हम ए को प्रायोरिटी देंगे, ए वाला पढ़ते हैं। Schools are closed for the Christmas and winter break at this time of a of the year, ठीक है। तो स्कूल आर क्लोज, ठीक है, स्कूल बंद होते हैं क्रिसमस के टाइम में और विंटर ब्रेक के लिए, ठीक है, इस समय, ठीक है। तो इसके बारे में और यहाँ पर बताया गया कि जब क्रिसमस या नया साल आता है तो उस समय क्या होता है, स्कूल वगैरह बंद हो जाते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आगे और बताया गया है। तो इसके बाद जो है हमारा बी के बाद ए वाला आएगा यहाँ पर, और उसके बाद हमारा सी वाला आएगा। All over the city winter carnival and Christmas bazaars lend fun and warmth in the cold, ठीक है। तो उसके बारे में और ज़्यादा आगे बताया गया है इसमें, ठीक है। तो बी ए सी डी हमारा जो पेयर बनेगा इसमें, बाकी आप लोग इसको नहीं समझ में आया हो तो अच्छे से इसको बैठ के पढ़ लेना, आपकी समझ में आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ये तो वही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन है। यहाँ पर आपको क्या करना है, एक्टिव वॉइस बताना है, ठीक है, करेक्ट एक्टिव फॉर्म बताना है। यहाँ पर पैसिव वॉइस दिया गया है, ठीक है। तो all the inmates were rescued from the building by the fireman, ठीक है। तो सबसे पहले हम फोकस मारेंगे कहाँ पर, वर्ब के ऊपर। वर्ब हमारी है वर रेस्क्यूड, और जब आपको पता है कि जब एक्टिव वॉइस से हम लोग पैसिव वॉइस में आते हैं तो ठीक, verb was were plus verb की थर्ड फॉर्म को यूज करते हैं। तो यानी एक्टिव वॉइस में कहीं ना कहीं वर्ब की सेकेंड फॉर्म रहा होगा, ठीक है। तो जब वर्ब एक्टिव फॉर्म में जब वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है उसको चेंज करते हैं, तब हम लोग वाज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। तो हमें ऑप्शन में अब ढूंढना है कि वर्ब की थर्ड सेकंड फॉर्म कहाँ पर दी गई, ठीक है। तो यहाँ पर हैव रेस्क्यूड है, नहीं होगा। यहाँ पर आर रेस्क्यूइंग है, नहीं होगा। यहाँ पर हैव बीन रेस्क्यूइंग है, नहीं होगा। केवल इसी ऑप्शन नंबर चार में यहाँ पर रेस्क्यूड दिया गया है, जो कि वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, और यही हमारा करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। आपको इस जो एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस और नरेशन के जो क्वेश्चन है इनमें बिल्कुल भी टाइम नहीं देना है, ठीक है। जल्दी से इसका आंसर निकालना है। केवल वर्ब फटाफट सबसे पहले वर्ब देखिए। अगर वर्ब आपको मिल रही है, दो ऑप्शन में कंफ्यूज हो सकते हैं, तो फिर कोई और चीज़ लिखिए, लेकिन पूरा मत सॉल्व कीजिए, ठीक है। इनको इनको एलिमिनेट करके ही निकालिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसमें ईडियम है आपका, और इस ईडियम का आपको मतलब बताना है। When I ask for an expensive dress for my friend's wedding, my mother remind me that money does not grow on the tree. जब मैंने अपनी माँ से दोस्त की शादी में ड्रेस के लिए पैसे मांगे तो माताजी ने क्या कहा, money does not grow on the trees, पैसा जो है पेड़ों पे नहीं लगता है, ठीक है, पेड़ों पर नहीं फरता है, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है, आप लोग बचपन से इस चीज़ को सुनते आ रहे हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल सिंपल सा है, ठीक है, मतलब कि पैसा कमी होना वही हो जाएगा इसका आंसर। तो money is freely available to spend, नहीं भाई बहुत ज़्यादा है नहीं कि स्पेंड करें, ठीक है। Money is likely leaves a tree, नहीं ये भी नहीं होगा। Money is hard earned and limited, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट होगा, बहुत ही मुश्किल से कमाया जाता है और लिमिटेड है, ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका हो जाएगा। नेक्स्ट पर चलेंगे, इलेवन नंबर क्वेश्चन, इसको देखिए, इलेवन सॉरी ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, इसको देखिए यहाँ पर select the option that express the given sentence in reported sorry यहाँ पर है रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है, तो आपको इसमें से बताना है कौन सा नरेशन इसमें चेंज करना है, ठीक है। The teacher said Asif go and wash your hands, बताओ इसमें कौन सा होना चाहिए, तो क्या हो जाएगा, द टीचर टोल्ड, बिल्कुल यहाँ तक बिल्कुल सेम है, आसिफ, ठीक है, तो यहाँ पर टू वाला नहीं होगा, ठीक है, टू नहीं होगा, टोल्ड टू नहीं होता है, आसिफ, ठीक है, आसिफ तीनों में, उसके बाद यहाँ पर है गो, यहाँ पर टू गो, यहाँ पर है गो, ठीक है, तो Asif to go and wash his hand होना चाहिए, Asif to go and wash his hand, option number third यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। अब भाई इसके रूल्स होते हैं, आप लोग इसको पढ़ोगे तभी आएगा। अब यहाँ पर हम इसके बारे में ज़्यादा, क्योंकि इसके बहुत सारे रूल्स होते हैं, यहाँ पर ज़्यादा नहीं डिफाइन कर सकते इसको, ठीक है। Option number thirty, question number thirteen है, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो इसका तो हम आपको आंसर बताएंगे नहीं, इसका आपको कमेंट करके बताना है कि कौन सा वर्ड ऐसा है जिसकी स्पेलिंग यहाँ पर गलत लिखी हुई, ठीक है, जिसकी स्पेलिंग यहाँ पर गलत है, ठीक है। स्टेशनरी है, स्ट्रेटजी है और स्टेचरी है और ये क्या है, स्टेशनरी है, ठीक है। तो दो स्टेशनरी हैं, एक स्ट्रेटजी है और एक है स्टेचुटरी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, स्टेचुटरी का मतलब होता है कानूनी रूप से संवैधानिक, ठीक है, ठीक है, या फिर कानून के द्वारा स्थापित, ठीक है। और स्टेशनरी का मतलब यहाँ पर दो होते हैं, तो इस वाले स्टेशनरी का मतलब होता है not moving, ठीक है, कोई चीज़ जो मूव नहीं कर रही है, ठीक है, स्थिर होना, not moving, ठीक है। और इसका मतलब होता है जो आप पेन पेंसिल वगैरह दुकान से खरीदते हैं, ठीक है, स्टेशनरी का जो सामान होता है, कॉपी किताब पेन पेंसिल, उसको बोलते हैं स्टेशनरी, ठीक है। और स्ट्रेटजी आपको पता है, ठीक है। तो इनमें से बताना है किस वर्ड की स्पेलिंग आपको गलत है, कमेंट करके आप उसको आंसर जरूर बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टीन नंबर है यहाँ पर, इसको देखिए, <clears throat> वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन इसमें आपको फाइंड करना है। द एग्जामिनेशन और observation of one's own mental and emotional process, ठीक है। द एग्जामिनेशन और ऑब्जर्वेशन, ठीक है, जांच करना या फिर ऑब्जर्व करना आप one's own mental and emotional process, अपनी मेंटल और इमोशनल प्रोसेस की जांच करना, उसको क्या बोलेंगे, ठीक है। तो असेसमेंट है, मूल्यांकन करना, बिल्कुल सही, जांच करना भी इसका मीनिंग होता है असेसमेंट, ठीक है। वैल्यूएशन है, इंट्रोस्पेक्शन है, इंस्पेक्शन है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, इसका मतलब होता है इंस्पेक्शन, ठीक है।
असेसमेंट, इंस्पेक्शन, इंट्रोस्पेक्शन और वैल्यूएशन, द एग्जामिनेशन और ऑब्जर्वेशन ऑफ वंस ऑन, सभी का मतलब यहाँ पर वैसे जांच करना ही होता है, ठीक है। इमोशनल प्रोसेस, तो इसका क्या हो जाएगा, इसका जो ऑप्शन होगा इसमें से असेस इंस्पेक्ट इंट्रोस्पेक्शन होगा, ठीक है। इंट्रोस्पेक्शन का मतलब होता है आत्म मंथन या फिर आत्मविश्लेषण, ठीक है, लिख लेना इसको, आत्ममंथन या फिर आत्मविश्लेषण करना, deeply and carefully to examine your own ideas, ठीक है, deeply and carefully to examine your own ideas, ठीक है, आत्म मंथन करना, इसको बोलते हैं इंट्रोस्पेक्शन, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना। बाकी यहाँ पर इंस्पेक्शन मतलब जांच करना, असेसमेंट मतलब मूल्यांकन करना होता है, ठीक है, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, we might as well watch a film on TV as there's nothing much to do. इसमें आपको क्या है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, ठीक है, इसमें आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट करना है, ठीक है। बताइए कौन सा ऑप्शन होना चाहिए, तो इस वाले पार्ट में आपको इम्प्रूवमेंट करना है यहाँ पर, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए माइट एज वेल, ठीक है, तो इस सेंटेंस में वैसे कोई भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है, सेंटेंस जो है बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर देखिए माइट है और मॉडल साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है जो कि बिल्कुल करेक्ट है। आपको लग रहा हो कि एज वेल एज होना चाहिए, आपको लग रहा होगा, लेकिन ये एज वेल एज इसका दूसरा एज यहाँ पर दिया गया है आगे, ठीक है, यहाँ पर इसमें आया हुआ है, ठीक है। तो ये बिल्कुल जो है सेंटेंस यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, इसको देखिए, the policeman asked many people but no one was knowing how the accident happened. बताओ इसमें कौन सा होना चाहिए, the policeman asked many people but no one was knowing how the accident happened. बताओ किस पार्ट में यहाँ पर एरर है। बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन अच्छा है। तो यहाँ पर एक चीज़ आपको ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है, कि नो जो वर्ब होती है इसका हम लोग जनरली वर्ब की आईएनजी फॉर्म के रूप में यूज नहीं करते हैं, ठीक है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म के रूप में नहीं आता है, ठीक है। और ये हमारा एक बार देखिए ये सेंटेंस कैसा है, ये हमारा इनडायरेक्ट स्पीच है, ठीक है, इनडायरेक्ट में है, ठीक है। यहाँ पर आया हुआ आपका नोविंग, ठीक है, यहाँ पर आया हुआ है आपका नोविंग, और इस चीज़ को मैंने कई बार आपको बताया हुआ है, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा बनते ही रहते हैं, ठीक है। तो जब इन वर्ड्स का कुछ वर्ड होते हैं जैसे love, hear, see, look, seem, know, ठीक है, तो इस तरह के कुछ वर्ड होते हैं जिनका वर्ब के आईएनजी फॉर्म के रूप में यूज नहीं होता है, ठीक है। और जब ये वर्ब के आईएनजी फॉर्म के रूप में मान लो आ ही जाए किसी सेंटेंस में तो सेंटेंस गलत होता है, और सही करने के लिए क्या करेंगे, जिस टेंस के कंटिन्यूअस में होगा उसी के प्रेजेंट में इसको चेंज कर देंगे, ठीक है। मतलब कि अगर प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में, पास्ट कंटिन्यूअस में है तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में इसको हम लोग चेंज करते हैं, ठीक है। अगर ये पास्ट परफेक्ट वाले में चला जाएगा, मतलब क्योंकि वहाँ भी आईएनजी फॉर्म आती है, तो ये परफेक्ट चेंज में, परफेक्ट में हम लोग चेंज कर देते हैं इसको, ठीक है। बाकी आप पूरा डीप लर्नर्स के लिए पूरा आप किताब पढ़ लीजिए कोई, ठीक है, बुक पढ़ लीजिए। तो यहाँ पर जो है नोविंग, ठीक है, तो सबसे पहली बात यहाँ पर नोविंग नहीं, न्यू होगा। अगर एक्टिव सेंटेंस होता, ठीक है, एक्टिव सेंटेंस होता तो यहाँ पर हो जाता new, K N E W. और जब एक्टिव सेंटेंस से हम लोग पैसिव सेंटेंस में, ठीक है, चलो पूरा बता ही देते हैं, ठीक है, चेंज करते हैं तो क्या होता है, यह हो जाएगा हैड न्यू, ठीक है, क्योंकि जो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का हम लोग पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज करते हैं, ठीक है, इनडायरेक्ट नरेशन में, ठीक है, तो हैड न्यू होना चाहिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। फिलहाल ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट होगा। आपको कुछ नहीं करना था, आपको देखते ही ऑप्शन टिक करना था। नो का वर्ब के आईएनजी फॉर्म के रूप में यूज नहीं होता है। Option number one is the correct, बस इतना ही आपको करना था, लेकिन ये पूरा डिटेलिंग हो गई यहाँ पर, ठीक है। अगर ये एक्टिव वॉइस सॉरी डायरेक्ट होता तो यहाँ पर हम लोग वाज नोविंग के स्थान पर न्यू का यूज करते, और जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो वो हैड न्यू हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट होगा, ठीक है। अगर फिर भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके आप लोग पूछ लेना, किसी भी क्वेश्चन में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आए कमेंट करके जरूर पूछ लिया करो, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, इसका आपको सिनोनिम फाइंड करना है, ठीक है, सिनोनिम फाइंड करना है, बताओ। और प्लीज़ यार आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, ठीक है, क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, ठीक है, ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस यहाँ पर देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। अभी कुछ दिनों से मैं आपको वीडियोस नहीं दे रहा था, इसका ही कारण था बहुत कम व्यूज़ आ रहे थे, ठीक, लोग शेयर नहीं करते आप लोग, ठीक है, इसलिए कई दिनों से वीडियो मैंने नहीं दिया, पंद्रह दिन के बाद वीडियो दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट करें इस चीज़ के लिए, ठीक है। चलिए बाकी देखते हैं। सिनोनिम आपको यहाँ पर बताना है कौन सा होना चाहिए। रेडुंडेंट आपके पास है, ठीक है, तो इसका आपको सिनोनिम फाइंड करना है। तो एरोगेंट है, इसेंशियल है, इग्नोरेंट है और सुपरफ्लुअस है, ठीक है। तो रेडुंडेंट का मतलब होता है प्रचुर मात्रा में किसी चीज़ की अधिकता होना, तो ऑप्शन क्या कौन सा करेक्ट होगा, सुपरफ्लुअस यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। बाकी एरोगेंट का मतलब उदंड होना है, ठीक है। इसेंशियल मतलब कोई चीज़ ज़रूरी, इग्नोरेंट मतलब अनजान होना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पर, एटीन नंबर क्वेश्चन है, इसको आप फटाफट लगाइए क्या होना चाहिए इसमें, ठीक है। इसमें क्या है, एक्टिव वॉइस, ठीक है, एक्टिव वॉइस बताना है, तो बिल्कुल आसान। वर्ब देखिए फटाफट कौन सी है, यहाँ पर हमारे पास वर्ब है हैव बीन डिस्प्लेड, ठीक है, हैव बीन डिस्प्लेड, तो क्या होना चाहिए, ये एक्टिव सॉरी ये पैसिव वॉइस दिया गया है, ठीक है, पैसिव वॉइस है, हमें एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। तो एक्टिव वॉइस में क्या होता है, हैज़ हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होता है, ठीक। बताओ कहाँ पर है हैज़ हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यहाँ पर विल है, नहीं होगा। यहाँ पर हैव टू डिस्प्ले नहीं, हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म होनी चाहिए, ठीक है, नहीं होगा। यहाँ पर आर है, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर फोर बच गया, यही हमारा करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिए। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पर, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, इसको देखिए। We have not met some of our friends since six month. इस तरह का भाई क्वेश्चन आपको आपने मैंने बताया था, ठीक है, बिल्कुल उसी तरीके के क्वेश्चन है। इसमें क्या है, एरर वही यहाँ पर सिंस आया हुआ है जो कि गलत है, ठीक है। दो दो क्वेश्चन बताओ, फ्री के नंबर बांट रहे हैं फिर, ठीक है। दो दो क्वेश्चन बिल्कुल सेम चीज़ से और बिल्कुल आसान चीज़, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट होगा। जिसकी शिफ्ट में आया होगा उसके तो दो नंबर फालतू मिल गए थे, ठीक है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन इसको बताओ क्या होना चाहिए, और ये है क्या, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, ठीक है। A medical condition in which somebody partially और कंप्लीटली लॉसेस देयर मेमोरी, मतलब कोई मेडिकल कंडीशन जिसमें कि कोई व्यक्ति पार्सली और कम्प्लीटली यानी कि पूर्ण रूप से या फिर पार्सली जो है अपनी मेमोरी को लॉस कर देता है, उसको बताओ क्या बोलेंगे। तो एलोपेसिया है, अमनेसिया है, एस्फिजिया है और अनेमिया है, बताओ। इसको बोलेंगे हम लोग अमनेसिया, ठीक है। अमनेसिया का मतलब होता है भूलने की बीमारी, ठीक है, भूलने की बीमारी, अमनेसिया, मेमोरी लॉस, ठीक है, इसको बोलते हैं। और बाकी सभी आस जो है अनेमिया है ये तो, ठीक है, रक्त की कमी होती है, ठीक है। एस्फिजिया क्या होता है, एस्फिजिया का मतलब होता है दम घुटना, ठीक है, एस्फिजिया मतलब दम घुटना। और एलोपेसिया क्या होता है इसको आपको बताना है, एलोपेसिया, ठीक है। <clears throat> आपने इसको ध्यान दिया होगा, एलोपेसिया। एलोपेसिया का मतलब होता है गंजापन, ठीक है, किसी जो, ठीक, गंजापन इसको मानो कहीं से बाल गायब हो जाना शरीर के अंग से, ठीक है, उसको बोलेंगे। तो एलोपेसिया मतलब गंजापन होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पर। अब चलते हैं हम लोग अपने क्लोज टेस्ट, ठीक है। क्लोज टेस्ट ट्वेंटी क्वेश्चन हो चुके हैं, फाइव क्वेश्चन क्लोज टेस्ट के होते हैं, तो आपको इनको भी करना होता है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर। New cycle routes have been built in and around the centre of Birmingham and speed limits have been on the selected roads, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फिल करना है, ठीक है। ये बर्मिंघम वर्ड आ गया है, इससे कुछ आपको ध्यान आ रहा है, ठीक है। अगर आपको C G L C P O का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, ठीक है, कोई भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो इस चीज़ को देखकर आपको कुछ याद आना चाहिए, ठीक है। क्या क्या याद आना चाहिए, बर्गिम बर्मिंघम, यहाँ पर अब की बार राष्ट्रमंडल खेल हुए थे, ठीक है, बर्मिंघम में, करंट अफेयर में पूछा जा सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो फिलहाल चलिए ये इंग्लिश का पेपर है। And speed limit have been on selected roads, क्या होना चाहिए, जो नया साइकिल का रूट है have been built in and in and around the centre of Birmingham and speed limit have been, जो उस पर जो स्पीड की लिमिट है क्या कही गई है, ऑन सेलेक्टेड रोड, ठीक है। स्केल्ड, शॉर्टेंड, लेसेंड, रिड्यूस, ठीक है। तो <clears throat> स्पीड लिमिट यहाँ पर कुछ जगह पर कम की गई, ठीक है, रिड्यूस होगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर जो करेक्ट होगा वो रिड्यूस होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पर।
और यहाँ पर जो स्केल्ड है, स्केल्ड का मतलब क्या होता है, स्केल्ड का मीनिंग क्या होता है, स्केल्ड का मीनिंग होता है ऊंची दीवार या फिर चट्टान पर चढ़ना, ठीक है, उसको बोलते हैं स्केल्ड। इसको क्या बोलेंगे, to climb on high wall, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर शॉर्टेंड, लेसेंड, और शॉर्टेंड मतलब भी होता है कम करना किसी चीज़ को, ठीक है, लंबाई कम करना, लेसन मतलब भी कम करना होता है, लेकिन यहाँ पर जो है रिड्यूस हमारा करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं, सेकेंड क्वेश्चन है, इसको देखेंगे। The scheme has been in for a year, ठीक है, and has been hailed as a, ठीक है, तो द स्कीम हैज़ बीन, जो स्कीम थी यहाँ पर ये सड़क बनाने की क्या थी, the scheme has now been in agency operation activity process, क्या हो जाएगा, इन प्रोसेस, प्रोसेस में थी फॉर ए ईयर, एक साल से ये स्कीम जो है प्रोसेस में थी। And has been hailed, hailed का मतलब होता है स्वागत करना, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, थर्ड क्वेश्चन, हेल्ड का मीनिंग क्या होता है, इसका मतलब होता है स्वागत करना, ठीक है। हेल्ड एज ए सक्सेस, ठीक है, hailed as a greater, more greater, great, greatest, क्या हो जाएगा, हैज़ ए ग्रेट सक्सेस, यहाँ पर ग्रेट हमारा करेक्ट होगा, hailed as a great success, और इसको जो है एक आ, महान या ग्रेट सक्सेस के रूप में इसका स्वागत किया गया, ठीक है, हेल्ड यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, सॉरी ग्रेट, ठीक है। नेक्स्ट पर चलेंगे, twenty four number question, twenty four है यहाँ पर, since the new speed limit were, ठीक है, जब से जो नई स्पीड लिमिट है क्या हुई है यहाँ पर, ठीक है, the number of accident in the area have fallen, ठीक है, तो यहाँ पर ये बताना है कि जब से स्पीड की लिमिट कम हुई तब से क्या हुआ है, ठीक है, स्पीड की लिमिट के साथ क्या हुआ है कि जो नंबर ऑफ एक्सीडेंट है वो कम हो गए हैं, ठीक है। इन्फोर्स, डिक्टेटेड, कंपेल्ड, एक्साल्टेड, क्या हो जाए, एग्जैक्टेड, ठीक है, क्या हो जाएगा, इन्फोर्स, जब से लागू हुई है, ठीक है, इन्फोर्स का मतलब होता है लागू होना, ठीक है, तो जब से जो स्पीड कम करने वाला जो नियम है यहाँ पर लागू हुआ है, द नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स, आगे बढ़ेंगे और कोई वर्ड इसमें, ठीक है, आगे बढ़िए नेक्स्ट पर, लास्ट क्वेश्चन है आज का, ठीक है। तो भाई आप लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार वीडियो को आप लोग शेयर करें और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बाकी वीडियोस भी आप लोग ज़रूर लगाते रहिए, ठीक है। और ये लास्ट क्वेश्चन है और हमने आपको एक होमवर्क दिया है क्या, करेक्ट स्पेलिंग वाला, उसको आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वेरी हो तो उसको भी आप लोग कमेंट ज़रूर करें, ठीक है। The number of accident in the area have fallen, क्या, drastically, sorry desperately, extremely, terribly और ड्रेस्टिकली, ठीक है, क्या हो जाएगा इसका, हो जाएगा ड्रेस्टिकली, ठीक है। जो नंबर ऑफ एक्सीडेंट हैं उस एरिया में गिरे हैं, गिरे हैं किस तरीके से, बहुत ज़बरदस्त रूप से। ड्रेस्टिकली का मतलब होता है ज़बरदस्त रूप से, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट होगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का question paper और इसी तरीके से मैं आपको बाकी question paper भी सॉल्व कराता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, all the best.